हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका channel Share Bazaar with Ayush. And friends, इस वीडियो में बात करने वाले हैं 19 नवंबर के ग्रे मार्केट के बारे में, Tarson products के, LATENT VIEW के एंड Go Fashions के। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आपको देखने को मिला था कल पेटीएम की लिस्टिंग होती हुई देखने को मिली एंड कह सकते हैं पेटीएम के कारण काफ़ी ज़्यादा मूड माहौल ख़राब होता हुआ देखने को मिला है। एंड दो तीन चीज़ें डेफिनेटली फ्रेंड्स आपने यहाँ पे नोटिस करी होगी, जिस तरह से एक बड़ी गिरावट आपको आती हुई देखने को मिली पेटीएम के अंदर, इसके कारण फ्रेंड्स कह सकते हैं कि ग्रे मार्केट के अंदर भी जो आपको एक्शन आता हुआ देखने को मिल रहा था वो थोड़ा बहुत कम होता हुआ देखने को मिला एंड ग्रे मार्केट थोड़ा सा डाउन आता हुआ देखने को मिला। तो इस वीडियो में यही बात करेंगे कितना ग्रे मार्केट चल रहा है, यहाँ पे आपको क्या करना चाहिए। तो वीडियो को पूरा आप ज़रूर देखिएगा। दोस्तों, चैनल से पहली बार अगर आप जुड़े तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अगर आपको ये वीडियो बढ़िया लगे तो वीडियो को लाइक करके आप ज़रूर जाइएगा। सो फ्रेंड्स, LATENT VIEW का जो आज ग्रे मार्केट चल रहा है उसमें आपको देखने को मिलेगा ज़्यादा गिरावट नहीं है, लेकिन एक इंपॉर्टेंट चीज़ है कि देखिए जो ग्रे मार्केट लगातार बढ़ रही थी, रोज़ आपको बढ़ती हुई देखने को मिल रही थी LATENT VIEW की, वो अगर आप, आप देखेंगे तो तीन सौ रुपये के आसपास सिमट के रह गई है। एंड काफ़ी इंपॉर्टेंट आपको फ्रेंड्स यहाँ पे देखने को मिलेगा LATENT VIEW के अंदर आ, कि जो आईपीओ है वो बहुत कुछ आपको बयां करता हुआ देखने को मिल रहा है। Because देखिए याद रखिएगा इसका अलॉटमेंट तो आउट हो ही चुका है, लेकिन एक इंपॉर्टेंट चीज़ जो मुझे LATENT VIEW के अंदर देखने को मिली है कि ये आईपीओ डेफिनेटली आपको एक तगड़ा पैसा कमा के देके जाएगा, लेकिन अगर ये तीन सौ रुपये आपको तीन सौ रुपये से ज़्यादा देके जाता है तो डेफिनेटली ये ग्रे मार्केट को सुधारता हुआ देखने को मिलेगा। क्यों ऐसा मैं बोल रहा हूँ? Because याद रखिएगा जो इसकी लिस्टिंग है वो मंडे को होती हुई देखने को मिलेगी। मंडे को अगर ये अच्छा खासा देखिए लिस्ट होता हुआ देखने को मिलता है, सपोज आप मान के चलिए साढ़े तीन सौ रुपये से ज़्यादा आपको यहाँ पे मिलते हुए देखने को मिलते हैं, तो ये ग्रे मार्केट का देखिए पूरा फैक्टर चेंज कर देगा। एंड मंडे को जो यहाँ पे लिस्टिंग होगी उसके ऊपर लिस्टिंग डे स्ट्रैटेजी भी आ जाएगी, जिन जिनको आईपीओ लगा है या फिर जो इस आईपीओ को खरीदना चाहते हैं, स्टॉक को खरीदना चाहते हैं। बट एक इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि LATENT VIEW अब आप बिल्कुल LATENT VIEW कह सकते हैं कि पूरे उसके हाथ में कि ग्रे मार्केट आगे किस प्रकार चलेगा। Because अगर यहाँ पे तगड़ी लिस्टिंग होती है डेफिनेटली देखिए हंड्रेड परसेंट के रिटर्न तो आपको मिले रहे हैं, उससे ज़्यादा ही मिल रहे हैं, लेकिन कितना ऊपर ही आपको दिख जाता है वो प्रोबेबली दोस्तों सबसे बड़ी चीज़ होगी देखने लायक। तो डेफिनेटली ग्रे मार्केट का भी बड़ा इंपैक्ट आपको LATENT VIEW के ऊपर तो आता हुआ देखने को नहीं मिला है, जो पेटीएम के आपको देखिए गिरावट देखने को मिली, जो पेटीएम का रब ऑफ होता हुआ देखने को मिला। बट एक इंपॉर्टेंट चीज़ साफ साफ यही आपको देखने को मिलेगी कि आने वाले दिनों में काफ़ी कुछ आपको LATENT VIEW की तरफ से आता हुआ देखने को मिलेगा, यानी मंडे को। और मंडे को जो भी देखिए ये लिस्टिंग देगा वो आप याद रखिएगा पूरा ग्रे मार्केट के ऊपर इसका इफेक्ट आएगा, क्योंकि ग्रे मार्केट पे इफेक्ट आने का सबसे बड़ा मतलब क्या है, वो दोनों IPO Tarson and Go Fashions, उनका देखिए चेंज होता हुआ देखने को मिलेगा पूरा सिनेरियो। तो चलिए अब बात करते हैं Tarson products के ऊपर। सो फ्रेंड्स, Tarson products के लिए डेफिनेटली ज़्यादा बढ़िया ग्रे मार्केट आपको चलती हुई देखने को नहीं मिलेगी। Tarson products की जो लेटेस्ट आपको ग्रे मार्केट निकल के आया है वो करीबन एक सौ अस्सी से एक सौ नब्बे रुपये, एंड अगर आप देखेंगे तो वो करीबन टू फिफ्टी रुपीज़ के अबव आपको चलती हुई देखने को मिल रही थी। एंड अब अचानक से अगर आप देखेंगे तो एक सिग्निफिकेंट फॉल Tarson products की ग्रे मार्केट पे आता हुआ देखने को मिला है।
गिरावट देखिए आ क्यों रही है, साफ साफ आपको देखने को मिलेगा। इसके ऊपर एक सेवियर फॉल जो आपको आता हुआ देखने को मिला है वो बस सेंटीमेंट देखिए बिगड़ा है, याद रखिएगा। सेंटीमेंट बिगड़ना बहुत ज़्यादा देखिए दिक्कत की बात होती है। एंड स्टॉक मार्केट याद रखिएगा मेनली डिपेंडेंट ऑन सेंटीमेंट, किस तरह के सेंटीमेंट चल रहे हैं। एंड ग्रे मार्केट का तो बहुत बड़ा इंपैक्ट सेंटीमेंट पे होता है। एंड जो पेटीएम ने देखिए सेंटीमेंट खराब किया है वो डेफिनेटली फ्रेंड्स काफ़ी ज़्यादा बुरा है। एंड उसके कारण आपको देखने को मिलेगा जो ग्रे मार्केट का भी आपको यहाँ पे दो सौ रुपये से अबाव चलती हुई देखने को मिलती थी, आज सिर्फ एक सौ अस्सी रुपये पे आपको सिमटती हुई देखने को मिल रही है। बट लगता है जैसे मैंने आपको क्या कहा कि अभी LATENT VIEW मंडे को जब लिस्ट होगा तो ये ग्रे मार्केट को देखिए काफ़ी सुधार सकता है। एंड हो सकता है कि एक सौ अस्सी की वापस से आपको टू फिफ्टी, टू एट्टी की टवर्ड्स जाता हुआ देखने को मिला है। एंड प्रोबेबली देखिए जिस प्रकार से आपको सब्सक्रिप्शन आता हुआ देखने को मिला था, ये भी सब्सक्रिप्शन काफ़ी बढ़िया था। एंड एक चीज़ आपको देखने को ज़रूर मिलेगी कि एन आई एस के इंटरेस्ट कॉस्ट दो सौ रुपये, एंड अब आपको देखने को मिलेगा तो ग्रे मार्केट दो सौ रुपये से नीचे चल रहा है, यानी अभी आपको देखने को मिलेगा तो एन आई एस हो सकता है कि यहाँ पे लॉस में अभी चल रहा है और आगे लॉस में क्या चलते हैं तो वो डेफिनेटली पूरा ग्रे मार्केट पे इफेक्ट करेगा। तो डेफिनेटली हमको देखना होगा किस तरह से यहाँ पे ग्रे मार्केट चलता है। बट एक इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि अगले हफ्ते इसका अलॉटमेंट है, तो अलॉटमेंट की डेट क्या है वो आप जान लीजिए। सो फ्रेंड्स TARSON PRODUCTS का जो अलॉटमेंट है वो ट्वेंटी थर्ड को आता हुआ देखने को मिलेगा, याद रखिएगा। यानी मंडे को अगले दिन ट्यूसडे को आपको अलॉटमेंट आता हुआ देखने को मिलेगा एंड काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाला है बिकॉज सब्सक्रिप्शन अच्छा खासा देखिए यहाँ पे निकल के आया है। रिटेलर्स में यही पोर्शन है कि दस में से एक जने को ये आईपीओ मिलता हुआ देखने को मिलेगा। एंड दूसरी बात जो आपको देखने को मिलेगी, जो रिफंड है वो चौबीस तारीख तक आपके डीमैट में आपको आता हुआ देखने को मिलेगा। क्रेडिट जो होंगे शेयर्स वो ट्वेंटी फाइव को होते हुए देखने को मिलेंगे एंड लिस्टिंग होती हुई देखने को मिलेगी फ्राइडे के दिन। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाला है इसके लिए अगला हफ्ता, बिकॉज फ्राइडे को आपको लिस्टिंग होती हुई देखने को मिलेगी एंड ट्वेंटी थर्ड यानी ट्यूसडे को इसका अलॉटमेंट आता हुआ देखने को मिलेगा। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट डेट्स है, आप चाहे तो उसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं बिकॉज ये काफ़ी इंपॉर्टेंट डेट्स है। एंड इंपॉर्टेंट चीज़ यही है कि जिनको भी आईपीओ लगता है, मुझे नहीं लगता कि देखिए निराशा आपके हाथ में आएगी, बिकॉज जो प्राइस बैंड है इस आईपीओ का वो है करीबन सिक्स थर्टी फाइव से सिक्स सिक्सटी टू। अभी आपको एक सौ नब्बे रुपये मिल रहे हैं, आप मान के चलिए दो सौ रुपये के अबाव इसका ग्रे मार्केट जाता हुआ देखने को मिलेगा। एंड मेरा होप तो यही है कि दो सौ पचास रुपये से ऊपर कम से कम आपको ये देता हुआ देखने को मिलेगा। एंड अपनी इशू प्राइस से एंड टोटल जो शेयर्स आपको मिलेंगे वो ट्वेंटी टू शेयर्स मिलेंगे, तो उसके हिसाब से काफ़ी बढ़िया फ़ायदा निकल के आता है। एंड मेनली देखिए मेरा प्रेडिक्शन यही कि मुझे लग रहा है साफ साफ ये आपको फोर थाउजेंड से लगाकर सिक्स थाउजेंड के बीच में सिर्फ प्रॉफिट देता हुआ नजर आएगा एंड ये अच्छा खासा आईपीओ आपको आता हुआ देखने को मिल सकता है। तो डेफिनेटली वॉचफुल रहना है जब इसका अलॉटमेंट आता हुआ आपको देखने को मिलेगा। अब बात करते हैं फ्रेंड्स यहाँ पे आखिरी आईपीओ जो है Go Fashions का। So friends Go Fashions IPO जो है वो अभी भी बंद नहीं हुआ है, आप ये सब याद रखिएगा। आज नाइनटीन तारीख है, कल बीस हो जाएगी और परसों इक्कीस हो जाएगी। तो दोस्तों ये तीन दिन जो है इसमें आप एप्लीकेशन नहीं लगा सकते। अभी भी काफ़ी लोगों के कमेंट आते हैं कि क्या सर हम नेट बैंकिंग के थ्रू लगा सकते हैं, क्या सर हम यहाँ पे अभी ज़ीरोधा के थ्रू लगा सकते हैं, क्या ग्रो के थ्रू लगा सकते हैं या फिर अपस्टॉक्स। तो फ्रेंड्स आप नाइनटीन, ट्वेंटी, ट्वेंटी वन को किसी भी प्लेटफॉर्म से आईपीओ नहीं लगा सकते हैं।
क्योंकि मार्केट बंद है तो पूरा एक्सचेंजेस बंद रहता है एंड जो आईपीओ की प्रोसेस रहती है वो सब बंद रहती है। तो ना तो आपके पास देखिए एप्लीकेशन आती हुई देखने को मिलेगी, स्पेशली बात तो यही है कि आपकी एप्लीकेशन सबमिट होगी नहीं, तो ये बात आपको याद रखना है। लेकिन आपके पास अभी भी याद रखिएगा डेट है वो है ट्वेंटी सेकेंड, ट्वेंटी सेकेंड को लास्ट डे है। ट्वेंटी सेकेंड को आप चाहे तो आईपीओ में लगा सकते हैं एंड कह सकता हूँ डेफिनेटली आपको लगाना चाहिए। बहुत बढ़िया कंपनी है जो आपको मार्केट में आती हुई देखने को मिलेगी। एंड इसका जो प्राइस बैंड है वो सिक्स नाइन्टी रुपीज़ का रखा गया है, दस रुपये की फेस वैल्यू है, एक हज़ार करोड़ का आईपीओ है एंड ट्वेंटी वन शेयर्स मिलेंगे। फ्रेंड्स डे टू तक का जो सब्सक्रिप्शन निकल के आया था, एक बार आप ये सब जान लीजिए। तो क्यू आई बीस की तरफ से three point two four time subscription आया, एन आई एस की तरफ से two point three zero time subscription आया एंड रिटेलर्स ने काफ़ी बढ़िया इस आईपीओ को फिल किया है। Twenty four point six four times आपको यहाँ पे सब्सक्रिप्शन आता हुआ देखने को मिला है सिर्फ रिटेलर्स की तरफ से। एंड टोटल जो ये आईपीओ आपको फिल होता हुआ देखने को मिला है, होता हुआ देखने को मिला है करीबन six point eight seven times. And कह सकते हैं काफ़ी बड़ा नंबर आपको आता हुआ देखने को मिला है अभी तक सिर्फ दो दिन में। एंड आप मान के चलिए लास्ट डे काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग रहने वाला है और मैं यही कह सकता हूँ कि लास्ट डे काफ़ी बड़ा सब्सक्रिप्शन आपको आता हुआ देखने को मिलेगा Go Fashions के आईपीओ में। लेकिन ग्रे मार्केट पे इसका भी हम कह सकते हैं कि पेटीएम का वो इफेक्ट पड़ता हुआ देखने को मिला है। तो कितना ग्रे मार्केट है ये आप जान लीजिए। सो फ्रेंड जो Go Fashions का ग्रे मार्केट चल रहा है वो फोर फोर्टी सिक्स रुपीज़ चल रहा है। कल पाँच सौ अस्सी रुपये देखिए चलता हुआ देखने को मिल रहा था एंड आज अगर आप देखेंगे तो सिर्फ चार सौ पैंतालीस पे आ चुका है। अब इसका देखिए एक बहुत बड़ा इफेक्ट क्यों हुआ है सब्जेक्ट टू रेट्स पे। देखिए कल subject to rates more than six thousand rupees चल रही थी एंड आज वो साढ़े सात सौ रुपये पे आ गई है। यानी आप देखिए छः हज़ार रुपये से डायरेक्ट साढ़े सात सौ रुपये। ये पूरा इफेक्ट देखिए इस पे पड़ता हुआ देखने को मिल रहा है पेटीएम का। एंड ये डेफिनेटली एक दिक्कत की बात आपको देखने को मिली बिकॉज अभी कह सकते हैं कि आईपीओ में काफ़ी मूड माहौल बढ़िया था, लेकिन जैसे ही देखिए पेटीएम लिस्ट हुआ कह सकते हैं कि वो मूड माहौल काफ़ी ज़्यादा ख़राब होता हुआ देखने को मिला है। एंड हो सकता है कि देखिए फाइनल डे के सब्सक्रिप्शन में आपको वो मूड माहौल दिखता हुआ देखने को मिले, बट मुझे लगता है कि अभी भी यहाँ पे बहुत ज़्यादा अच्छा खासा देखिए पैसा बन सकता है। फोर फोर्टी सिक्स रुपीज़ आपको अभी ग्रे मार्केट चलता हुआ देखने को मिल रहा है ट्वेंटी वन शेयर्स, तो ये काफ़ी बड़ा प्रॉफिट हो सकता है। तो डेफिनेटली मेरी सलाह तो ये होगी कि आपको इस एप्लीकेशन में लगाना है। मुझे लगता है ये ग्रे मार्केट सुधरेगी, कोई चिंता वाली बात नहीं है। दोस्तों इस वीडियो में इतना ही था। होप सो वीडियो बढ़िया लगा होगा। अगर लगा तो लाइक कर देना, चैनल से नए जुड़ो सब्सक्राइब कर देना। Thank you friends for watching this video.